नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जे एस एस सी के नगरपालिका परीक्षा में धांधली का आरोप। नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा रविवार को राज्य के तीन जिलों में अलग अलग केंद्रों पर शुरू हुई। परीक्षा के पहले दिन राजधानी के एक परीक्षा केंद्र पर विद्यार्थियों ने परीक्षा में धांधली का आरोप लगाया। वहीं परीक्षा समाप्त होने के बाद बाहर निकले अभ्यर्थियों ने उसे लेकर हंगामा भी किया। परीक्षार्थियों का कहना था कि उन्हें जो प्रश्न पत्र दिया गया था उसमें कुछ का पैकेट सील नहीं था, क्रमांक भी कई प्रश्न पत्रों पर लिखा नहीं था, कुछ पैकेट पर हाथ से क्रमांक लिखा गया था, जिससे गड़बड़ी की आशंका जताई जा रही है। अभ्यर्थियों ने इसकी जानकारी मौके पर तैनात मजिस्ट्रेट को लिखित में दी है। अभ्यर्थियों ने इसकी जांच की मांग की है। अभ्यर्थियों का कहना है कि प्रश्न पत्र का पैकेट सील क्यों नहीं था और कुछ प्रश्न पत्रों पर सीरियल नंबर भी नहीं लिखा गया था, इसकी जांच होनी चाहिए। परीक्षा दो दिनों तक चलेगी। बता दें, सोमवार को भी परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा को लेकर Ranchi, धनबाद एवं पूर्वी सिंहभूम में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की तैयारी के लिए बैठक आज। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का तीसरा चरण पंद्रह नवंबर से शुरू होगा और उनतीस नवंबर तक चलेगा। बता दें, इस कार्यक्रम की आवश्यक तैयारी के लिए सोमवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक की जाएगी। कार्मिक विभाग ने सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव को पत्र लिखा है। बैठक शाम साढ़े पाँच बजे निर्धारित है। इससे पहले चले दो चरणों में इस कार्यक्रम को सरकार अपनी उपलब्धि मानती है। Jharkhand के सरकारी अस्पतालों की गुणवत्ता से छप्पन प्रतिशत मरीज असंतुष्ट। Jharkhand के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। बावजूद इसके सरकारी स्वास्थ्य संस्थानों की व्यवस्था सुदृढ़ नहीं हो पा रही। अस्पताल पहुंचने वाले छप्पन प्रतिशत लोग यहां की गुणवत्ता से असंतुष्ट हैं। वहीं पंद्रह प्रतिशत लोग दवाओं की उपलब्धता और छह प्रतिशत लोग अस्पतालों में जांच की सुविधा एवं एक सौ आठ एम्बुलेंस की आपातकालीन सेवा से नाराज हैं। इसका खुलासा राज्य स्तर पर स्वास्थ्य विभाग द्वारा संचालित एक सौ चार हेल्थ लाइन को मिली शिकायतों से हुआ है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कार्यक्रम के अंतर्गत राज्य के लोगों को स्वास्थ्य संबंधी सूचनाएं, परामर्शी सेवाएं एवं प्रचार प्रसार आदि के उद्देश्य से राज्य स्तर पर एक सौ चार हेल्थ हेल्पलाइन संचालित है। नौकरी के मामले में झारखंडी युवा ठगा महसूस कर रहे लोबिन हेम्ब्रम। Jharkhand बचाओ मोर्चा का राज्य सम्मेलन का आयोजन Ranchi के कार्निवल बैंक्वेट हॉल में रविवार को आयोजित किया गया। मोर्चा के संयोजक और झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को Jharkhand की जनता ने बहुत उम्मीदों के साथ सत्ता सौंपी थी, लेकिन सरकार के लोगों ने Jharkhand को चरागाह बना दिया है।
बाहरी लोगों के लिए Jharkhand के दरवाजे खो खोल दिए गए हैं। कई आई ए एस अफसर जेल में हैं और कई जाने वाले हैं। युवाओं को नौकरी का सपना दिखाया गया, लेकिन वे अपने को ठगा महसूस कर रहे हैं। सरकार को बताना पड़ेगा कि नौकरी कहाँ गई। सरकार स्थानीय नीति और नियोजन नीति तक नहीं बना पाई, जबकि झामुमो ने स्थानीय नीति के कारण ही भाजपा की मुंडा सरकार से समर्थन वापस लिया था। दूसरी औरत के चक्कर में पिता ने मासूम को पानी में डुबोकर दी मौत। एक पिता ने अपने दो साल के पुत्र को तालाब में डुबोकर मार डाला। घटना परसुडीह थाना क्षेत्र के गोविंदपुर के खखरीपाड़ा क्षेत्र की है। पुलिस ने मामले में आरोपित अजय नामता को गिरफ्तार कर लिया है। वह घाटशिला थाना क्षेत्र गोपालपुर कटिनपाड़ा क्षेत्र का निवासी है। अजय के विरुद्ध परसुडीह थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई। पुलिस को आरोपित ने बताया है कि पत्नी और बच्चे से वह तंग आ गया था, इस कारण उसने बेटे दिव्यांशु को घर के ही पास तालाब में डुबोकर मार डाला। Jharkhand में सी आर पी सी नियमों की अनदेखी। हाई कोर्ट के आदेश के बाद राज्य में विधि विज्ञान प्रयोगशाला को सुदृढ़ बनाने के लिए वैज्ञानिक की नियुक्ति हुई, लेकिन वैज्ञानिकों का हाल यह है कि वैज्ञानिक चौबीस जिलों में बिना फॉरेंसिक वैन और जांच किट के अकेले काम कर रहे हैं। यह कहना है जिलों में भेजे गए वैज्ञानिकों का। इनके अनुसार चलंत विधि विज्ञान प्रयोगशाला को कारगर बनाने के लिए सरकार द्वारा फंड भी उपलब्ध कराया गया, लेकिन स्थिति यह है कि किसी भी जिले में न तो चलंत विधि विज्ञान प्रयोगशाला है, न ही जांच किट और न ही किसी तरह का कोई उपकरण। काम करने का कोई स्थान भी नहीं दिया गया। वैज्ञानिकों के अनुसार काम करने के दौरान उनके साथ सबसे विचित्र स्थिति इस बात को लेकर उत्पन्न हो रही है कि सी आर पी सी दो सौ तिरानवे के अनुसार राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला के निदेशक, उपनिदेशक या सहायक निदेशक ही किसी मामले में रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। करवा चौथ को लेकर दुकानों पर उमड़ रही भीड़। एक नवंबर को करवा चौथ है। पति की लंबी आयु और अखंड सौभाग्य की कामना के साथ सुहागिन महिलाएं बुधवार सुबह करेंगी। दिन भर उपवास के बाद शाम को अर्घ देंगी और पति के हाथों पानी पीकर व्रत को तोड़ेंगी। इसको लेकर राजधानी के बाजारों में भी खासा उल्लास दिख रहा है। महिलाएं पूजन श्रृंगार सामग्री की खरीदारी कर रही हैं। कपड़ों की दुकानों पर भी भीड़ है। साथ ही मेहंदी और ब्यूटी पार्लर में एडवांस बुकिंग की जा चुकी है। बता दें, बाजार में करवा थाल, चलनी, लोटा जैसी जरूरी सामग्री बिक रही है। मिट्टी, पीतल, चीनी का करवा खास है।
मयूराक्षी नदी सेतु पर Cm Hemant का हुआ स्वागत। Jharkhand की उपराजधानी dumka जिले में सोमवार को राज्य के सबसे बड़े पुल मयूराक्षी नदी सेतु का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उद्घाटन किया। इससे पहले भारी संख्या में लोग इस पुल के जरिए नदी के दोनों किनारों से कार्यक्रम में पहुंचे। बता दें, dumka जिले के कुमराबाद के पास मयूराक्षी नदी पर उच्च स्तरीय सेतु का निर्माण हुआ है। यह पुल दो पॉइंट तीन चार किलोमीटर लंबा है, जो Jharkhand का सबसे लंबा सेतु है। इसके उद्घाटन समारोह का आयोजन dumka के मकरमपुर में हुआ है। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, राजमहल के सांसद विजय हांसदा, शिकारीपाड़ा के विधायक नलिन सोरेन समेत कई नेता मौजूद थे। देवघर गोड्डा के दर्जनों ठिकानों पर इनकम टैक्स की रेड। सोमवार सुबह देवघर और गोड्डा के चौबीस ठिकानों पर अचानक इनकम टैक्स की टीमें पहुंची और ताबड़तोड़ छापेमारी शुरू कर दी। मामला चारूशिला ट्रस्ट और फलेरिया कोठी की जमीन के साथ साथ शराब कारोबार से जुड़ा है। वहीं इसी मामले में देवघर निगम के पूर्व मेयर राजनारायण खवाड़े उर्फ बबलू खवाड़े, उनके सहयोगी रहे उमाशंकर सिंह, रियल एस्टेट कारोबारी संजय मालवीय के कई ठिकानों पर भी रेड जारी है। ओ एम आर सीट में गड़बड़ी के आरोप में सोलह अभ्यर्थियों ने किया परीक्षा बहिष्कार। पुटकी स्थित डी ए वी अलकुसा में रविवार को आयोजित Jharkhand नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में ओ एम आर सीट में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए सोलह अभ्यर्थियों ने परीक्षा का बहिष्कार कर दिया। मामले की सूचना पाकर S D M Uday Rajak, A D M Kamlakant Gupta, D E O एवं डी एस सी भूतनाथ रजवार, पुटकी थाना प्रभारी रास बिहारी लाल आदि परीक्षा केंद्र पहुंचे और परीक्षार्थियों से बात कर उन्हें शांत करवाया। परीक्षा का बहिष्कार करने वाले परीक्षार्थियों में कुमार चंद्रमोहन व संतोष प्रजापति शामिल हैं। उर्स मेला में जा रहे टेम्पो पलटा, नौ घायल, एक की मौत। गिरिडीह के फिटकोरिया पंचायत के कजरों से सवारी लेकर चपुआडीह पंचायत के बुच्चा नावाडीह उर्स मेला जा रहा टेम्पू शनिवार की रात विष्णुपुर मोड़ के पास अनियंत्रित होकर पलट गया। घटना में एक ही परिवार के दस सदस्य घायल हो गए। इनमें से गंभीर रूप से घायल तीन वर्षीय बच्ची मेहर परवीन की अस्पताल ले जाने के दौरान मौत हो गई। ऑटो चालक वाहन खड़ा कर भाग निकला। ग्रामीणों की मदद से घायलों को अलग अलग अस्पतालों में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। Jharkhand की लोक अदालतों ने तीन साल में निपटाए छब्बीस लाख मामले। राज्य की अदालतों में मामलों का बोझ कम करने और छोटे छोटे विवादों का कोर्ट पहुंचने से पहले ही निपटारा करने के Jharkhand राज्य विधिक सेवा प्राधिकार झालसा के प्रयास का काफ़ी असर दिख रहा है। राज्य के लोग न्याय के वैकल्पिक साधनों पर भरोसा कर विवादों के लिए कम खर्च में त्वरित निष्पादन में रुचि दिखा रहे हैं। बता दें, Jharkhand में राष्ट्रीय लोक अदालतों के दौरान करीब तीन वर्षों में छब्बीस लाख तीन हजार चालीस मामलों का निपटारा किया गया है। इनमें बाईस लाख सैंतीस हजार छः सौ पैंतीस ऐसे मामले थे जिनका कोर्ट पहुंचने से पहले ही निपटारा किया गया है। धन्यवाद।